नमस्कार, स्वावत आपका न्यूज नाइंटीन में और मैं आपकी साहा सुम्ता शर्मा खपर रतनगर से है जहाँ पस चौदे गौवन्शं को ट्रक में भकड कर मुझभण नगर के लिए ले जाये जा रहा था लेकर पुलिस को मिली सुचिना पर आरुपियों को गरपतार किया गया और गौवन्शं को मुक्त किया आगर पुरी जानकारी क्या है देखे इस खास की वोट में रतनगर पंजाब के मलोट से एक ट्रक में 14 गौवन्श भर कर मुझभण नगर के बूचल खाने जा रहे ट्रक को पुलिस ने शुक्रवार को पकड़ कर गौवन्श को मुक्त करवाया है वहीं ट्रक के आगे चल रही एक कार को भी जबतकर ट्रक वोग कार में सबार 4 आरूपियों को गरपतार किया गया है प्राप द्यानकारी की अनुसार पुलिस को मुक्विर से अवैत रूप से गौवन्श की तसकरी होनी की सूचना मिली जिस पर एसाई राविनवास संगम चौराहा पहुँचे साती एक ट्रक वो कार को रुखवाया साती ट्रक की दलाजी ली तोस में गाय सहित 14 गौवन्श भरे हुए थे पुलिस ने गौवन्श को मुक्त करवा कर 50 वर्षी ट्रक चालक मुना 32 वर्षी खलासी पुर्खान ततक कार में सवार 32 वर्षी आसु एवं 20 वर्षी चालक अलवक्स को गरपतार कर लिया आरोपी और ये पूश्तास के दोरान बताया कि भी पंजाब से गौवन्श को मुझपफन अगर इस तिद्वूशर खानी ले जा रहे थे पुलिस ने मुकत्मा दर्जगर जान सुरू कर दी है सुसना में मुक्वीर की सुसना मिली थी रात को पूरी रात हम गस्त पे ते माला सर्टोल पे और सुबहें करीब बन साड़ी साथ वजे ये ट्रक का हमें आता दिखाए दिए इस रोकने कोशिश की तो ये ट्रक भागने लगा संगम 14 से करीब बन 500 मिटर आगे एक तेजल ग हमने पकड़ने के बाद पुलिस को सुसना थी मोक्य पर पुलिस आगे पुलिस कारवाई अब चालू है और राजल्डे सरनाथ वह साला में इस हांड़ों हम खाजी करेंगे और पुलिस कारवाई आपने अशाब से जोग करनी है वोग मिलीग यूपी नमरा का ट्रक था मैं वहां संगम 14 अगस्त पर तोरा ने गस्त इस ट्रक को चेक किया तो इसके अंदरे तेरा साड़े एक ताई थी ट्रक को रुका कर इसके चालक को इन कुस्मों के बारे में पुच था श्की तो इनके पास कोई परमिटे कोई कोई लाइसेंस बताया कि हम इनको बुच्र खाने में लेकी जा रहे हैं यह चार लोग थे दो लोगे शिप्ट डिजाइर से आगे एसकोट कर रहे थे और दो ड्रक के अंदर थे चारों को मैंने मामोके पर इनको गिरुबदार किया है और पस्वों को गउसाड़ा में चुटवाया जा रह देश दुनिया की तमाम बड़ी ख़बरों को जानने के लिए जुड़े रहे न्यूज नाइटीन के साथ नमस्काव